UTTAR PRADESH सरकार के मंत्री सुरेश खन्ना जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। तमाम मुद्दों पर आज हम उनसे चर्चा करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। सर, लैपटॉप बांटने जा रही है सरकार, कैबिनेट में भी पास हो गया है कि बच्चों को जो है वो टैबलेट बांटे जाएंगे।
जी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने और हमारे चुनाव घोषणा पत्र में भी इस बात को कहा गया था। समय समय पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी इस बात को उद्गत किया है और ये बहुत खुशी की बात है कि लोगों को टैबलेट और जो आधुनिक फ़ोन है, स्मार्टफोन, वो उपलब्ध कराए जाएं। ये बहुत खुशी की बात है। इसमें मैं समझता हूँ कि ये लोगों के करियर बनाने में और तमाम तरीके की जो फैसिलिटीज़ हैं जो टैबलेट से और स्मार्टफोन से अचीव की जा सकती हैं, उस वो फैसिलिटीज़ के साथ साथ उन लोगों का करियर बनेगा और निश्चित रूप से जो हम प्रदेश को सर्वोत्तम प्रदेश बनाने का लक्ष्य लेकर चले हैं, उस दिशा में मैं समझता हूँ एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है कि हम जितना ज़्यादा IT sector को इन्वॉल्व करेंगे उतना उस दिशा में हम आगे बढ़ते रहेंगे। Thank you.
सर, आपके दोस्त ओम प्रकाश राजभर और अखिलेश यादव रथ यात्रा निकाल रहे हैं पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पे।
पार्टी प्रवक्ता से बात करिए।
जी,
पार्टी प्रवक्ता से बात करिए।
तो सुरेश खन्ना थे, इन्होंने जो है वो लैप, लैपटॉप और स्मार्टफोन बांटे जाने को लेकर जो है वो बात किया और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि IT sector को जो है वो आगे बढ़ाने से कहीं ना कहीं बल मिलेगा, आ, इससे जो है वो लोगों के तमाम काम होंगे, तमाम चीज़ें जो है वो आ, अच्छे से नौजवान जो है वो कर सकेंगे। तो इसलिए सरकार की तरफ से ये फैसला लिया गया है और तमाम लोगों को इसका लाभ मिलेगा। हालांकि अखिलेश यादव के रथ यात्रा के बयान पे उन्होंने फ़िलहाल कुछ नहीं कहा है। कैमरामैन अरशद के साथ सीमाब नकवी, भारत।